नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं लार्सन एंड टुब्रो के बारे में। इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ चुके हैं, क्या होंगे इसके लेवल्स और Targets और क्या हमें इसमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या फिर सिर्फ होल्ड करना चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं लार्सन एंड टुब्रो के बारे में। तो आप देख सकते हैं l&T का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है 955 रुपीस, जो कि है 2.64% ऊपर। अगर बात करें इसके 52 वीक लो के बारे में तो आप देख सकते हैं कि 661 का इसका 52 वीक लो है और 52 वीक हाई है 1591 रुपीस। तो आप देख सकते हैं कि आपने 52 वीक लो से तो ये अच्छी खासी रिकवरी दिखा चुका है और 52 वीक हाई से ये अभी अच्छा खासा नीचे ही चल रहा है, यानी कि 52 वीक लो और 52 वीक हाई के बीचों बीच हम कह सकते हैं कि ये खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। अगर बात करें इसके टेक्निकल रेटिंग के बारे में तो यहाँ पर हमें बुलिश दिखाई दे रहा है। वैल्यूएशन के बारे में बात करें तो one lakh thirty four thousand crore की इसकी मार्केट कैप है, पीई रेशियो है 18.9 और इंडस्ट्री का पी है 19.57, तो यानी कि इंडस्ट्री के पीई के आसपास ही हमें अवेलेबल है। प्राइस टू बुक रेशियो की बात करें तो 2.56 है, जबकि डिविडेंड यील्ड है 1.88% और डिलीवरेबल्स दिखाई दे रहे हैं 33% के। तो अब देखते हैं इसका क्वार्टर फोर के रिजल्ट कैसे आए हैं। तो आप देख सकते हैं कि l&T ने पोस्ट किया है नेट प्रॉफिट 3430 करोड़ का, जो कि दलाल स्ट्रीट के एस्टिमेट से काफी ऊपर है। तो आप डिटेल में देखेंगे कि ऐसे आए हैं लार्सन एंड टुब्रो के रिजल्ट्स। तो आप देख सकते हैं कि लार्सन एंड टुब्रो ने जो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है वो है 3430 करोड़ का, जो कि पिछले साल इसी क्वार्टर में 3586 करोड़ था, यानी कि वाई ओ वाई बेसिस पे थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट में। अगर net profit attributable to owners की बात करें तो वो आया है 3197 करोड़, जो कि था 3418 करोड़ पिछले साल। अगर ईटी नाउ के पोल के हिसाब से बात करें तो नेट प्रॉफिट का जो एस्टिमेट आया था वो था 2997 करोड़, इससे तो कहीं ज्यादा अच्छा आया है इस टाइम का प्रॉफिट। अब देखते हैं रेवेन्यू में कितनी अच्छी बढ़त देखने को मिली है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कंपनी के जो कंसोलिडेटेड रेवेन्यू है उसमें बढ़त देखने को मिली है, हो गया है 44,905 करोड़ का, जो कि था मार्च 19 के क्वार्टर में 43,914 करोड़। अगर डिविडेंड की बात करें तो कंपनी ने डिविडेंड दिया है एट रुपीज पर इक्विटी शेयर का, इससे पहले भी इंटरिम डिविडेंड दे दिया है टेन रुपीज पर शेयर का। अगर बात करें ऑर्डर्स के बारे में तो आप देख सकते हैं कि ऑर्डर्स में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। ऑर्डर का जो इनफ्लो आया है वो है 57,785 करोड़ का, 5% ग्रोथ देखने को मिली है ऑर्डर्स में अगर हम वाई ओ वाई बेसिस पे कंपेयर करें तो। इसमें से सिग्निफिकेंट ऑर्डर्स हमें इंफ्रास्ट्रक्चर सेगमेंट में देखने को मिले हैं।
अगर कंसोलिडेटेड ऑर्डर बुक के बारे में बात करें, सिर्फ क्वार्टर के बारे में नहीं पूरे फाइनेंशियल ईयर के बारे में बात करें, तो जो ऑर्डर बुक आया है वो है तीन लाख तीन हज़ार eight hundred and fifty seven crore का, यानी कि आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा ऑर्डर बुक है l&T का, जो कि है फोर परसेंट ऊपर, यानी कि जो पिछले साल का फाइनेंशियल ईयर में जो ऑर्डर बुक था वो हिसाब से हमें फोर परसेंट ग्रोथ देखने को मिली है इस फाइनेंशियल ईयर में। अगर बात करें इंटरनेशनल ऑर्डर्स की, तो सारे ऑर्डर बुक्स में से हमें ट्वेंटी फाइव परसेंट के जो ऑर्डर्स हैं वो है इंटरनेशनल ऑर्डर्स। तो आप समझ सकते हैं सिर्फ इंडिया से ही नहीं, इंटरनेशनली भी l&T से काफ़ी काम मिलता है। l&T को जो ऑर्डर बुक है उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट के ऑर्डर्स इंटरनेशनल से मिलते हैं। कंपनी का कहना है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज काफ़ी ठप पड़ चुके हैं, कोरोना वायरस की वजह से इंडियन इकोनॉमी को काफा, काफ़ी बड़ा झटका लग चुका है। उनका कहना है जो लॉकडाउन इंपोज किया गया था फाइनेंशियल ईयर नाइनटीन ट्वेंटी के एंड में, वो वो जो अटेम्प्ट था कम्युनिटी ट्रांसमिशन को रोकने के लिए, वायरस को रोकने के लिए, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रक हुआ है डिमांड एंड सप्लाई को, उसी वजह से अच्छा खासा शॉक पड़ा है इकोनॉमी को, ऐसा कंपनी का कहना है। कंपनी ने यह भी कहा है कि सारे डोमेस्टिक चैलेंजेस और ग्लोबल वॉलेटिलिटी को फेस करने के लिए, अनसर्टेनिटी को फेस करने के लिए, नॉर्मलसी को रिस्टोर करने के लिए कंपनी ने बहुत सारे ऐसे मेजर्स लिए जो उन्हें इस वेदर में भी, इकोनॉमिक क्राइसिस में भी काम करना फॉलो कर सकते हैं। अगर इनिशियल क्वार्टर्स की बात करें तो कंपनी का कहना है कि थोड़े से एडवर्सली इफेक्ट हो सकते हैं, क्योंकि जो अभी की सिचुएशन है वो काफ़ी गंभीर हो चुकी है, लेकिन वो लेटर पार्ट में फाइनेंशियल ईयर के आगे के दो तीन क्वार्टर में थोड़ी सी ग्रोथ रिवाइवल देखने को मिल सकती है, ऐसा कंपनी का कहना है। ओवरऑल हमने देखे रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे आए हैं, कंसोलिडेटेड रेवेन्यू में हमें अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है और जो प्रॉफिट्स आए हैं वो भी कुछ ज़्यादा कम नहीं आए हैं और एस्टिमेट से काफ़ी अच्छे आए हैं। l&T कंपनी का भी कहना है कि थोड़ी सी परेशानी रह सकती है स्टार्टिंग के क्वार्टर्स में, लेकिन जैसा जैसा समय बीतेगा तो सारी समस्याएं कम हो जाएगी और ग्रोथ रिवाइवल फिर से देखने को मिल सकता है। तो अब चलिए देखते हैं कि चार्ट्स पर हमें कैसी मूवमेंट दिखाई दे रही है l&T के स्टॉक में।
तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें देखकर पता चलता है कि जब गिरावट बनी हुई थी तो ये 661 के आसपास इसने लो बनाया था और स्टॉक ऊपर मूव करना शुरू हो गया था। अगर करंट मार्केट प्राइस के बारे में बात करें तो 957 के आसपास है, जो अपने हमने जो रिवर्सल देखा था उस रिवर्सल के टॉप पर ही अभी खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। उसने जो रिसेंट हाई बनाया था उसी के आसपास ये खड़ा है और अपने 50 डेज और 20 डेज के ईएमए के ऊपर सक्सेसफुली ट्रेड कर रहा है। इसका जो नेक्स्ट लेवल हो सकता है वो है 100 डेज का ईएमए। अब देखते हैं अलग-अलग इंडिकेटर्स हमें क्या बताना चाहते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो आरएसआई का नंबर है वो है 62.65, यानी कि स्ट्रेंथ दिखाई दे रही है आरएसआई के नंबर में। अब देखते हैं मनी फ्लो इंडेक्स हमें क्या बताना चाहता है। तो आप देख सकते हैं मनी फ्लो इंडेक्स का जो नंबर है वो है 67.99। पिछले कुछ समय में 80 के आसपास पहुंच चुका था, उसके बाद थोड़ी सी गिरावट बनी हुई है। अब देखते हैं एमएसीडी में हमें कैसी सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे रही है।
तो आप देख सकते हैं कि एमएससीडी ने हमें कई समय पहले इसमें बुलिश क्रॉसओवर दे दिया है। उसमें बीच में दो बार कोशिश की थी कि बियरिश क्रॉसओवर हो जाए, लेकिन नहीं हुआ है और तेजी कंटिन्यू ही रही है। अब देखते हैं बॉलिंजर बैंड में कैसी सिचुएशन बनी हुई है। तो आप देख सकते हैं कि बॉलिंजर बैंड के अपर बैंड को छोड़ने को ये तैयार ही नहीं हो रहा है। लोअर बैंड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद ये ऊपर ही चलता जा रहा है और अपने अपर बैंड को चिपका हुआ है, यानी कि तेजी अभी भी कंटिन्यू ही रहेगी। अगर मीडियन की बात करें तो वो है 868 और जो लोअर बैंड यहाँ पर दिखाई दे रहा है वो है 759 रुपीज़ का। अब देखते हैं कि इसका पिवट लेवल हमें क्या बताना चाहता है, पिवट पॉइंट्स कौन से हैं। तो आप देख सकते हैं कि जो रेजिस्टेंस ये फेस कर सकता है वो है 982 रुपीज़ का, उसी के आसपास इसने अभी पहले भी हाल ही में रेजिस्टेंस फेस किया था। अगर पिवट लेवल की बात करें तो वो है 887 रुपीज़ का। अगर नीचे के सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो 836 रुपये का सपोर्ट हमें दिखाई देता है। लॉन्ग टर्म सपोर्ट की बात करें तो 661 है, जो कि इसका हाल ही का लो बना था, यानी कि ऑलमोस्ट 700 का लेवल इसके लिए अच्छा खासा सपोर्ट माना जा सकता है। अगर रेजिस्टेंस के बारे में बात करें तो थाउजेंड रुपीज़ का रेजिस्टेंस, यानी कि 982 के आसपास का रेजिस्टेंस और बाद में 1032 का रेजिस्टेंस इसे लग सकता है। हमने सपोर्ट देखे, शॉर्ट टर्म के सपोर्ट जो है वो है 20 डेज के ईएमए और 50 डेज के ईएमए। अब देखते हैं लॉन्ग टर्म में स्टॉक ने कैसा बिहेव किया, जिसमें मैं ऑल टाइम चार्ट लगाऊंगा, जिसमें एक कैंडल वन डे को वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी। तो आप देख सकते हैं कि लॉन्ग टर्म में इसने अच्छी खासी ऊपर मोमेंटम दिखाई है, लेकिन बीच में बहुत बार इसमें डीप करेक्शन देखने को मिलता है, इसलिए सही समय पर लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। अगर हम पोजीशन के बारे में बात करें तो अगर आपने बहुत ही ऊपर पोजीशन बनाई है, अभी आप डीप लॉस में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है इसे आप कंटिन्यू होल्डिंग कीजिए, क्योंकि स्टॉक बहुत ही अच्छा है, इंफ्रास्ट्रक्चर का मार्केट लीडर है, लॉन्ग टर्म में अच्छे पैसे बनाकर जरूर देगा और डिविडेंड डील भी काफ़ी अच्छा है। अगर आपने नीचे इसको खरीदारी की है तो इसमें प्रॉफिट बुकिंग करने की जल्दबाजी ना करें, लॉन्ग टर्म के लिए रखें। अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो ऑफकोर्स आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। अगर आप फ्रेश बाय के बारे में बात करें तो मेरा मानना है कि अपने 52 वीक लो से अभी भी काफ़ी नीचे है, तो करंट मार्केट प्राइस भी बिल्कुल भी बुरा नहीं है। लेकिन मेरा मानना है कि इसमें अगर आप सेफ investing करना चाहते हैं, वैल्यू investing करना चाहते हैं, तो अगर आपको ये 800, 8, 850 या उसके नीचे मिलता है तो इसमें अच्छी वैल्यू है। अगर आप वेट करना चाहते हैं तो 850 तक का वेट कर सकते हैं, या फिर मेरा मानना है कि जब ये 20 डेज के ईएमए के आसपास आता है, यानी कि 900 या उसके नीचे एक बार आता है, तो इसमें आप investing कर सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल स्टॉक बहुत ही अच्छा है। और लेकिन एक साथ कभी भी इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी अपनाइए। एक साथ सारा इन्वेस्टमेंट एक ही साथ नहीं करना है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी हर एक डिप्स पर बाय करनी है। तो लॉन्ग टर्म में स्टॉक को अपने Portfolio में रखना चाहिए, ऐसी मेरी राय रहेगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.